दोस्तों आज की वीडियो में हम समझने वाले हैं कि Avivahit mahila ki sampatti kise milegi। तो देखिए कानून में इसमें कहां पर प्रावधान दिए गए और अगर किसी अविवाहित महिला के नाम पर अर्थात जिसका विवाह नहीं हुआ है उसके नाम पर अगर कोई संपत्ति है तो वह किस प्रकार से किन किन लोगों को प्राप्त होगी, ये सब कुछ जानकारी आज के वीडियो में हम समझने वाले हैं। आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और इस वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती है सरल आसान भाषा में कानून की नई नई जानकारी। तो आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हम ऐसे समझेंगे कि जैसे मान लेते हैं कि यह एक संपत्ति है, ठीक है, यह एक संपत्ति है और यह ए नाम की एक महिला है। अब इस ए नाम की महिला के नाम पर यह जमीन है, ठीक है, यह जमीन है और इस ए नाम की महिला जो है यह अविवाहित है। क्या है? अविवाहित, यह अविवाहित है। और अगर इसकी मृत्यु हो जाती है, अगर इसकी मृत्यु हो जाती है और इसके नाम पर यह संपत्ति है तो ऐसी स्थिति में यह संपत्ति किन लोगों को प्राप्त होगी। तो इसके लिए किस तरीके से देखना पड़ेगा हमें कि सबसे पहले हमें यह देखना होगा कि यह जमीन जो है यह इस महिला ने इसके जीवन काल में किसी व्यक्ति को अंतरित तो नहीं की है। अंतरित से मतलब होता है कि अगर इस महिला ने इस जमीन के संबंध में किसी को अगर वसीयत कर दी है, ठीक है, अगर वसीयत कर दी है तो इस महिला की मृत्यु के बाद में यह संपत्ति जो है यह जिसके नाम पर वसीयत की है उसे प्राप्त होगी। अगर वह वसीयत ग्रहीता जो है जिसके नाम पर वसीयत की है वह व्यक्ति जो है वह सिविल न्यायालय में अगर इस प्रकार से साबित कर देता है कि हाँ उस व्यक्ति को ये संपत्ति जो है इस ए ने वसीयत के माध्यम से दी है, तो ऐसी स्थिति में जिस व्यक्ति को वसीयत की गई है उस व्यक्ति को वह संपत्ति प्राप्त हो जाएगी, ठीक है। अब अगर वसीयत नहीं की गई है तो ऐसी स्थिति में यह संपत्ति जो है, यह जमीन जो है, यह एक जमीन जो है ये किसे मिलेगी, ठीक है। तो इसके लिए देखिए कानून में जो प्रावधान दिए गए हैं वे इस प्रकार से दिए गए हैं कि हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम की Dhara 15 जो है वह ये कहती है कि किसी भी महिला की संपत्ति जो है वह उसकी मृत्यु के बाद में सबसे पहले उसके पुत्र, उसकी पुत्री, ठीक है, और उसके पति और उसके अगर कोई पुत्र जो है वह मृत हो चुका है या पुत्री जो है वह मृत हो चुकी है तो ऐसी स्थिति में उसके पुत्र पुत्रियों को जाएगी, ठीक है, पुत्र के मृत पुत्र के पुत्र पुत्रियों को जाएगी और मृत पुत्री के पुत्र पुत्रियों को जाएगी, ठीक है। लेकिन यहां पर इशू यह है कि वो महिला जो है वह अविवाहित है, तो ऐसी स्थिति में उसके पति होने का कोई प्रश्न उत्पन्न नहीं होता है, कोई पुत्री या पुत्र होने का कोई प्रश्न उत्पन्न नहीं होता है। ऐसी स्थिति में वह संपत्ति किसे जाएगी, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, ऐसी स्थिति में वह संपत्ति जो है उस अविवाहित महिला के माता को, ठीक है, और पिता को प्राप्त होगी। ठीक है, किसको मिलेगी? उसके माता और पिता को प्राप्त होगी। लेकिन देखिए दोस्तों, अगर उस महिला की माता जीवित नहीं है तो ऐसी स्थिति में वह संपत्ति जो है वह केवल पिता को प्राप्त होगी। लेकिन अगर उस महिला के पिता नहीं है और केवल माता है तो ऐसी स्थिति में वह संपत्ति जो है वह माता को प्राप्त होगी। ठीक है, लेकिन अगर उस महिला के माता भी नहीं है और पिता भी नहीं है तो ऐसी स्थिति में वह संपत्ति किसे प्राप्त होगी? ठीक है, तो उसके लिए हम ऐसे समझेंगे कि ऐसी स्थिति में यह देखा जाएगा कि इस ए महिला की जब मृत्यु हुई है, ठीक है, तो उसकी संपत्ति जो है वह पिता को प्राप्त हो चुकी है। ठीक है, यह माना जाएगा कि उसके पिता को प्राप्त हो चुकी है और ऐसी स्थिति में पिता के जो वारिस रहेंगे उनको वह संपत्ति प्राप्त होगी। अब पिता के वारिस कौन रहेंगे? तो देखिए, पिता के वारिस मतलब इसका पुत्र, ठीक है, इस पिता का पुत्र, इस पिता की पुत्री, ठीक है, इस पिता के मृत पुत्र के पुत्र पुत्री, ठीक है, और मृत पुत्री के पुत्र पुत्री जो रहेंगे उनको वो संपत्ति प्राप्त होगी। तो इस प्रकार से अगर कोई महिला जो है वह अविवाहित है और उसके नाम पर अगर कोई संपत्ति है और वह संपत्ति जो है उस महिला ने अगर किसी भी व्यक्ति को वसीयत के माध्यम से अंतरित नहीं की गई है तो इस प्रकार से वह संपत्ति जो है इन लोगों को उत्तराधिकार नाते प्राप्त होगी। और इस प्रकार के प्रावधान जो दिए गए हैं वह हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम की Dhara 15 में दिए गए हैं। तो मैं विश्वास रखता हूं कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अधिक से अधिक लोगों तक तो शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।